बात हम कर रहे थे definite integration के evaluation की और process जो हम use करने वाले हैं वो है limit of a sum का या first principle के नाम से भी इसको बुलाया जाता है या limit of infinite series के नाम से भी से बुलाया जाता है और इसमें सिर्फ यही एक formula का use होता है इसी formula का use करके हम definite integration को solve करते हैं definite integration को limit of a sum के method से solve करने के लिए five easy steps हैं पांच आसान steps हैं जिसके थूँ हम इस question को या किसी भी question को limit of a sum या first principle से solve करते हैं आईए हम उन methods को समझते हैं या उन steps को समझते हैं हम find out करने वाले हैं limit of a sum a to b fx dx का limit a to b fx dx का पांच simple steps होते हैं पांच simple steps में first step में आपको क्या करना हैं आपको a, b, fx इसको पहचानना है a, b और fx कहने का मत्तब कि जो भी आपका question दिया हुआ रहेगा उस question में आपका lower limit क्या है ध्यान दिजे, a जो है यहाँ का lower limit है, b जो है यहाँ का upper limit है और आपको वो function पहचानना है जिस function को आप integrate करने वाले हैं आपको a की value पता चलनी चाहिए, आपको b की value पता रहनी चाहिए, आपको fx पता रहना चाहिए कि हमारा function क्या है function जितना भी बड़ा हो या जितना भी छोटा हो पूरे को हम fx के त्रूर रिप्रेजेंट करेंगे इसके अलावा हमें लिखना है, n is equal to b minus a upon h इसमें यह n और h जो है ऐसे ही रहेगा, लेकिन इस b और a की value को आप put करेंगे b आपका और कुछ नहीं upper limit है, a और कुछ नहीं lower limit है यह दोनों की value आपको पता रहेगी, तो यहाँ पर इन दोनों की value को put करके solve करके n की value h के terms में निकालनी है ध्यान रखिएगा यह n है और यह h है n और h लिखते से में थोड़ा सा ध्यान रखिए कि कहां पर आप n लिख रहे हैं और कहां पर आप h लिख रहे है पहला step आपका बस यही है आपको जो भी question दिया जाओ उस question में बस आप यह पता करें कि आपका a क्या है, b क्या है, fx क्या है और n की value आप निकालें, b minus a upon h करके b और a की value बस put करिएगा, h वैसे ही रहेगा second step में हम formula लिखेंगे second step जो होता है वो और कुछ नहीं, हमने जो यह formula देखा था इसी formula को हम बस लिख देते हैं इस formula को लिखने के बाद हम इन सब की particular values find out करेंगे पहले हम fa की value find out करेंगे फिर हम fa plus h की value find out करेंगे फिर हम fa plus 2h की value find out करेंगे फिर dash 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 देकर हम fa plus n minus 1h की value find out करेंगे और इन सब की value को find out करने के बाद उसे इस जगह पर put कर देना है second step में बस आपको यह formula लिखना है इन सब की value निकाल कर इसकी जगह पर put करना है बस यही है आपका step number 2 step number 1, step number 2 step number 2 के बाद जब आप fa, fa plus h, fa plus 2h से लेकर fa plus n minus 1h की value को यहाँ put कर चुके होंगे उसके बाद इसको solve करके हमें n minus 1 terms के sum का formula लगाना है यह सब formula जो हमने अभी देखे थे इन सब formula में से किसी formula की जरूरत जो है यहाँ पर हमें पड़ेगी जब हम यहाँ पर values को put करेंगे values को put करने के बाद हमें sum of n minus 1 terms के formula की जरूरत पड़ेगी बस वहाँ से उस formula को use कर लेना है formula को use करने के बाद हमारा step number 3 complete हो जाएगा और step number 4 में किया क्या जाता है यह जो बाहर में आप h देख रहे हैं इस बाहर वाले h को अंदर multiply कर देना है बाहर में जो यह h है इस बाहर वाले h को आपको अंदर multiply कर देना है multiply करने के बाद आपको nh की value जहां जहां पर bracket के अंदर आपको nh दिखेगा उस nh की जगा पर आप b minus a रखेंगे ध्यान रखें बी minus a कहने का मतलब कि जो भी आपका question दिया हुआ है उसमें upper limit और lower limit तो आपको मालूम होगा upper limit और lower limit अगर मालूम होगा तो b minus a की finite value आएगी nh को आपको उसी number से replace करना है या तो आप nh की value b minus a लिखिए या n की जगा पर b minus a upon h रखिए दोनों का मतलब सेम था ये था आपका step number 4 step number 4 के बाद आपको step number 5 में और कुछ नहीं करना है limit h tends to 0 कर देना है जहां जहां आपका h रहेगा पहले तो आपने nh की जगा पर b minus a पुट कर दिया nh की जगा पर b minus a पुट करने के बाद जहां जहां पर आपको h दिखेगा उस h को आपको 0 कर देना है पूरे bracket के अंदर जहां जहां आपको h दिख रहा हो उसको आप 0 कर दिजी 0 करके solve करिए जो आएगा वही आपका final answer होगा definite integration का evaluation limit of a sum के process से करने में बस यही 5 simple steps होते हैं इन ही 5 simple steps के थुरू हम किसी भी question को limit of a sum या first principle के method से solve करते हैं